वरुथिनी एकादशी व्रत कथा, प्राचीन काल में नर्मदा नदी के तट पर माधाता नामक राजा राज्य करते थे, वो अत्यंत दान्शीर तथा तपस्वी थे, एक दिन जब वो जंगल में तपस्या कर रहे थे, तभी न जाने कहां से एक जंगली भालू आया और राज पूर्ववत अपनी तपस्या में लीन रहे, कुछ देर बाद पैर चबाते चबाते भालू राजा को घसीट कर पास के जंगल में ले गया, राजा बहुत घब राया, मगर तापस धर मनुकूल उसने क्रोध और हिंसा ना करके भगवान विश्नू से प्रार्थना की, करोन भाव से भगवान विश्नू को पुकारा, उसकी पुकार सुनकर भगवान श्रीहरी विश्नू प्रकेट हुए और उन्होंने चक्र से भालू को मार डाला, राजा का पैर भालू पहले ही खा चुका था, इससे राजा बहुत ही शोक आकुल हुए, उन्हें दुखी देखकर भगवान विश्नू बोले, हे वत्स, शोक मत करो, तुम मतुरा जाओ और वहुतिनी एकादशी का व्रत रखकर मेरी वराह अवतार मूर्ती की पूजा करो, उसके प्रभाव से पुना सुद्रण अंगों वाले हो जाओगे, इस भालू ने तुम्हें जो काटा है, ये तुम पूर्न अंगों वाला हो गया, इसी एकादशी के प्रभाव से राजा माधाता स्वर्ग गये थे, जो भी व्यक्ती भय से पीले थे, उसे वहुतिनी एकादशी का व्रत रखकर भगवान विश्नू का स्मरन करना चाहिए, इस व्रत को करने से समस्त पापों का नाश होकर मो मिलता है